सिर्फ तीन बार में आपके जोडों का दर्द, घुटनों का दर्द और कमर का दर्द हो जाएगा बिल्कुल सही नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा जबरदस नुस्खा बताएंगे जिसके इस्तेमाल से दोस्तों आप अपनी कमर का दर्द है जो वो सही कर सकते हैं घुटनों में अगर दर्द है या फिर जोडों में कहीं पर भी दर्द है वो सब सही कर सकते हैं इस नुस्खे के द्वारा दोसो आज के समय में कमर और घुटनों के दर्द से सिर्फ पुजूर्ग ही परिशान नहीं है, बलकि युवा और बच्चे भी परिशान है यहां तक कि दोसो जो घर में काम करने वाली महिलाए हैं, उनको भी दर्द बना रहता है हर टाइम उनकी कमर में दर्द रहता है, किसी के घुटनों में दर्द रहता है, यह फिर जोडों में दर्द रहता है दोसो इस दर्द का में कारण है हडियों की कमजोरी, आपको इस दर्द को सही करने के लिए अपनी हडियों को मजबूत करना होगा दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका प्रियोग करके आप अपने घर पर ही अपनी कमर में दर्द, घुटनों में दर्द और जोडों में दर्द को सही कर सकते हैं दोस्तों जोडों में दर्ध हो या कमर में दर्ध अगर इसका समय पर इलाज ना किया जाए तो ये खतरनाक रूप ले सकता है और आपकी दिक्कत बढ़ सकती है तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं वो घरेलू नुस्खा जिसके दुआरा आप अपनी कमर का दर्ध सही कर स कर सकते हैं यह फिर जोडों का डर्ध सही कर सकते हैं दोस्तों नुस्खे के लिए आपको चाहिए होड़ासा स्रसों का तेल, एक चममच मेधी दाना एक या दो छड़ी डालचीनी चार से पांच कलियां आपको चाहिए लहसुन की इन चार चीजों से दोस्तों आपका तेल घर पर बन जाएगा और आप अगर इस सेल की अपने जोडों में घुटनों पर और या फिर कमर पर मालिश करते हैं तो आपका दर तीन बार में ही गाइप हो जाएगा दोस्तों नुस्खा बनाने के लिए आपको क्या करना है एक फ्राइपन ले गैस पर रखे से इसमें आपने थोड़ा सा सरसो का तेल डालना है यानि आप दो तीन दिन के लिए आप बनाना चाहते हैं तो आप उस हिसाफ से तेल ले सकते हैं अब दोस्तों जैसे ही तेल गरम होगा आपने इसमें डालना है मेथी दाना एक चमच इस तरह से आप मेथी दाना डाल लीजिए गरम तेल में अब दोस्तों आपने जो डाल चीन ली थी उसके टूड़े आपने इसमें डालने हैं तेल में इन दोनों को बूनने के बाद दोस्तो तो आपने इसमें लहसुन भी डाल लेनी है, लहसुन आपने छिल कर डालनी है, अगर आप इसके कूट कर डालना चाहते हैं, तो कूट कर भी डाल सकते हैं, अब इस तेल को इतना गरम कीजिए, जब तक आपकी जो मेथी है, लहसुन है, ये पक ना जाए अच्छे से, अच्छ आता सुआता हो तब आपने घुटनो, कमर यह फिर जोडों में जहां पर भी आपको दर्द है, वहां पर हलके से मसाज करनी है, दस से पंदरा मिनट तक आपने इस सेल की मसाज करनी है, और दोस्तों तीन बार में ही आपके दर्द में अराम मिल जाएगा, इस मालिष के भी ध्यान रखना है, जब भी आपको दर्ध हो, तो आपने कठीन exercise नहीं करनी है, और आपने ज़्यादा आराम भी नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा आराम अगर आप करते हैं, तो आपकी माशपेशियों इससे कमजोर हो जाती हैं, जिससे जोडों का दर्ध घंबीर रूप ले सकता है, इसलिए दोस्तों, जितना हो सके आप काम जरूर करें, इसके अलावा सबसे जरूरी है अपनी lifestyle चेंज करना, अपनी lifestyle ठीक रखिये, यानि सुबह उठने का समय ठीक रखें, और रात को सोने का समय सही रखें, आधर दर्ध तो आपका ऐसे ही ठीक हो जाएगा, और दोस्तों, खान पान पर भी आपने विशेश ध्यान रखना है, टली भूनी चीजों का आपने सेवन नहीं करना है, जंक फूर से भी आप दूरी बनाए रखें, दूद और दूर से बनी चीजे जरूर सेवन करें, बीन्स, साबूत आनाज, मोसमी फल और हरी सब जब भर पूर मातरा में खाएं, खूब पाने पियें और लिक्विड पदार्थों का सेवन ज्यादा करें, तो दोस्तों, अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे और हमारे द्वारा बदाया गया नुस्खा आजमाएंगे, तो आपकी कमर, घुटनों और जोडों के दर्द से आ आज की हमारी वीडियो, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकन है उसे भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वली सबी वीडियो की नोडिकेशन मिलती रहे धन्यवादोसु